Rajveer पर हुए अटैक की बात सुनकर Ishqi बहुत टेंशन में थी। उसने तुरंत राजवीर से कहा, हमें अभी घर चलना चाहिए, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है। राजवीर Ishqi को टेंशन में नहीं देख सकता था। उसने तभी सारी मीटिंग्स कैंसिल की और कहा,
ठीक है, हम घर चलते हैं।
मैं अपने डिपार्टमेंट से सामान ले आती हूँ।
तुम रुको, मैं अभी ऑफिस बॉय को भेजकर मंगवा देता हूँ।
राजवीर ने ऑफिस बॉय से कहा कि वो Ishqi का सारा सामान उसके कैबिन में ले आए और जब वो ऑफिस बॉय Ishqi का सामान ला रहा था तो प्रिया ने ये देख लिया और ये देखकर उसे अब Ishqi से और ज्यादा जलन होने लगी। वो गुस्से में खुद से बोली।
हिम्मत देखो, मैं इसकी बॉस हूँ और मुझसे पूछना तो दूर, मुझे बताना भी इसने जरूरी नहीं समझा कि ये घर जा रही है। आखिर कुछ तो काला है इसमें जो इसने इतना बड़ा हाथ मारा है। सीधा राजवीर सिंघानिया को ही पटा लिया। बहुत ऊंची उड़ान भरी है तुमने Ishqi, लेकिन अगर मैंने भी तुम्हारे परों को कुतर कर तुम्हें जमीन पर नहीं फेंक दिया तो मेरा नाम भी प्रिया नहीं।
वहीं दूसरी ओर Ishqi बहुत परेशान थी। उसने राजवीर से पूछा।
आप मुझे सच सच बताओ कि यह हादसा कैसे हुआ था, क्या हुआ था सुबह?
अरे तुम बेकार में इतनी टेंशन ले रही हो, कुछ नहीं हुआ था सुबह, बस एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था।
बस एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था? इतनी बड़ी बात आपको बस लग रही है? मुझे पूरी बात बताओ।
राजवीर ने Ishqi को सुबह हुए हादसे के बारे में सब कुछ बता दिया, जिसे सुनते ही Ishqi के पैरों तले से जमीन खिसक गई और फिर वो राजवीर के गले लग गई।
आपको कुछ हो गया तो मैं भी मर जाऊंगी राजवीर।
अरे कुछ नहीं होगा मुझे, और यही वजह है कि मैं कभी किसी को तुम्हारे बारे में नहीं बताता, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई तुम्हें तकलीफ देकर मेरी कमजोरी का फायदा उठाए।
मैं आपकी कमजोरी नहीं ताकत बनना चाहती हूँ राजवीर। वादा कीजिए कि आप मुझे कभी नहीं छोड़ेंगे।
अरे तुम्हें क्या हो गया है Ishqi, सब ठीक है, चलो घर चलते हैं।
राजवीर और Ishqi घर पहुंच गए। पूरा घर दुल्हन की तरह सज चुका था क्योंकि कल रूही और समर की शादी की रिसेप्शन थी। रूही अपने बेड पर बैठकर अपने लिए ड्रेस सिलेक्ट कर रही थी कि तभी रूम में समर आया।
वो दादी ने कहा कि मैं इसी रूम में रहूं।
हाँ, ओके।
मैं फ्रेश हो जाता हूँ।
समर के साथ रूही की शादी राजवीर ने अचानक करवा दी थी। समर और रूही भले ही एक दूसरे के साथ शादी के बंधन में बंध गए थे, लेकिन इस रिश्ते के लिए उन्हें अभी काफी समय चाहिए था कि तभी समर बाथरूम से बाहर आया। उसके भीगे बाल और फिट बॉडी देखते ही रूही उसे बस देखती ही रह गई कि तभी समर ने कहा।
अब रूही, अब आपने देख लिया हो तो मैं शर्ट पहन लूं?
रूही समर की ये बात सुनकर थोड़ी एम्बैरेस हो गई और समर भी हंसने लगा। वहीं दूसरी ओर Ishqi चेंज करके सीधा मिशा के रूम में चली गई।
मिशा, मुझे तुझसे कुछ बात करनी है।
हाँ बोलना।
Ishqi ने मिशा को प्रिया के साथ हुए अपने झगड़े के बारे में सब कुछ बता दिया।
ये क्या किया तूने? भैया को बताया?
नहीं, मैंने तुझसे पहले ही कहा था कि इस प्रिया को मैं खुद ही ठीक कर दूंगी। राजवीर पहले से ही बहुत बिजी है, मैं उन्हें और परेशान नहीं कर सकती हूँ। मुझे बस ये समझ नहीं आ रहा है कि प्रिया को मेरे और राजवीर के रिलेशनशिप से क्या प्रॉब्लम है।
तुझे अब तक समझ नहीं आया Ishqi? अरे प्रिया भी राजवीर भैया से प्यार करती है, इसलिए उसे तुझसे जलन है और वो चाहती है कि तू राजवीर भैया के करीब न जाए। अब समझी? और मुझे लगता है कि तुझे अपने रास्ते से हटाने के लिए प्रिया कुछ भी कर सकती है, मुझे तो वो शक्ल से ही बहुत चालाक लगती है।
मैं राजवीर की वाइफ हूँ, मेरी जगह कोई नहीं ले सकता मिशा। और राजवीर दुनिया से भले ही हमारे रिश्ते को छुपाना चाहते हो, लेकिन अपने रिश्ते को बचाने के लिए अगर मुझे इस शादी को दुनिया के सामने लाना भी पड़ा तो मैं ऐसा करने से पहले एक पल के लिए भी नहीं सोचूंगी।
लेकिन मुझे लगता है इश्की की तुझे इस बारे में भाई को सब बता देना चाहिए, क्योंकि अगर तेरा कोई भी वार उल्टा पड़ा ना तो उसका असर राजवीर सिंघानिया पर भी होगा। तो मिसेस राजवीर सिंघानिया, सोच समझकर अपनी पहली चाल चलना।
तू टेंशन मत ले मिशा, चाल तो मैं ऐसे चलूंगी कि सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी।
क्या होगी इश्की की चाल? क्या प्रिया को ऑफिस से निकलवा देगी इश्की? क्या रूही करने लगेगी अब समर से प्यार? और कैसे बचा राजवीर सिंघानिया बॉम्ब ब्लास्ट से? ये तो इसका फुल एपिसोड सुनकर ही पता चलेगा। फुल एपिसोड सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक कीजिए और वीडियो में पूछे गए सवाल का जवाब देना ना भूले, जिसका जवाब आपको मिलेगा उसी फुल एपिसोड में। कमेंट करने वाले 10 लकी विनर्स को मिलेंगे 500 कॉइन्स। तो सुनते रहिए devil se shaadi सिर्फ Pocket FM app पर।